डीग जिले के जुरहरा थाना इलाके में बारिश के कारण एक मकान ढह गया। मलबे में दबने से मां बेटे की मौत हो गई। पिता, एक बेटा और एक बेटी गंभीर रूप से घायल हैं, जिन्हें इलाज के लिए जुरहरा से भरतपुर के आरबीएम अस्पताल इलाज के लिए भर्ती किया गया था। घटना शुक्रवार देर रात एक बजे गांवड़ी गांव की है। हादसे के दौरान परिवार के पांच सदस्य घर में थे। गांव के पूर्व सरपंच शेरू ने बताया कि साजिद 27 वर्ष अपने परिवार के साथ मकान में सो रहा था। दो दिन पूर्व इलाके में रुक रुक कर बारिश का दौर जारी था। शुक्रवार रात घर में साजिद पत्नी शमसीदा 25 वर्षीय बेटी सहवाना 8 वर्षीय बेटी बेटा मोइन 4 वर्षीय छोटी बेटी आईना 2 वर्षीय घर में सो रहे थे। करीब रात एक बजे अचानक साजिद का मकान गिर गया, जिसमें पूरा परिवार दब गया। मकान गिरने पर जोरों सी की आवाज़ आई, जिसके बाद आसपास के लोग तुरंत साजिद के घर पहुंचे, जहां देखा तो पूरा परिवार मलबे में दबा हुआ था। जिसके बाद गांव वालों ने करीब एक घंटे की कोशिश के बाद सभी को बाहर निकाल लिया। तब तक शमसीदा और उसकी बेटी आईना की मौत हो चुकी थी। वहीं साजिद, उसका बेटा मोहिन और बेटी सहवाना गंभीर रूप से घायल थे, जिन्हें तुरंत जुरहरा अस्पताल भिजवाया गया, जहां से उनकी हालात गंभीर देखते हुए उन्हें भरतपुर के आरबीएम अस्पताल रेफर कर दिया गया। घटना की सूचना पर पुलिस और प्रशासन के अधिकारी मौके पर पहुंचे हैं और मुआयना कर रहे हैं। पुर्व मंत्री जाहिदा खान गांवड़ी गांव पहुंचकर पीड़ित परिवार के दुख में शामिल हुई और अपनी तरफ से पीड़ित परिवार को एक लाख रुपए की आर्थिक सहायता की और सभी से आह्वान किया कि इस दुख की घड़ी में हम पीड़ित परिवार के साथ हैं। जैसे भी हम लोगों से आपकी मदद होगी, हम आपके मदद के लिए 24 घंटा आपके साथ खड़े हैं। इस दुख की घड़ी में सब्र और अल्लाह को याद करें। यह एक बहुत बड़ा हादसा है, समय को टाला नहीं जा सकता, लेकिन हम एक दूसरे का साथ दें और इस मुश्किल घड़ी में मिलकर रहें। मरने वालों को अल्लाह जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मुकाम अता फरमाए। वहीं गांव वालों ने भी पुर्व मंत्री जाहिदा खान का धन्यवाद किया कि इस दुख की घड़ी में आप हमारे गांव आई और हमारे साथ खड़ी हैं और पीड़ित परिवार की एक लाख रुपए की आर्थिक सहायता करी है। ऐसे ही इंसान की हम लोगों को सख्त ज़रूरत है, जो हमारे सुख दुख में काम आए और जो हमारे साथ हमेशा खड़ी रहे। तो दोस्तों, इस खबर के बारे में आपकी क्या राय, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपने अभी तक DTV News चैनल को लाइक और फॉलो और सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। इसी प्रकार अपने क्षेत्र की खबर देखने के।